हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका मेरे चैनल में। और आप देख रहे हैं मेरे गार्डन के खूबसूरत से फ्लावरिंग प्लांट्स जो कि portulaca के प्लांट हैं। विंटर सीजन स्टार्ट होने वाला है और गर्मियों के जो फ्लावर हैं वो अभी थोड़े थोड़े खिले हुए हैं। और मेरे जो portulaca के फ्लावर हैं आप लोग देख सकते हैं कितने खूबसूरत लग रहे हैं और इनका जो साइज़ है वो भी काफ़ी बड़ा है। तो अगर आप अपने portulaca के प्लांट के जो फ्लावर हैं उनको इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप उनमें कंपोस्ट ऐड करना मत भूलिए। मैं भी अपने portulaca के फ्लावर के प्लांट हैं जितने भी उनमें कंपोस्ट ऐड कर देती हूँ। इस प्लांट की एक ख़ास बात होती है कि आप इसको छोटे से छोटे कंटेनर में बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं। देखिए छोटा सा ही पोट है मेरा, मैंने इसमें लगाया हुआ है और ये काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। काफ़ी छोटा पोट है ये, ज़्यादा बड़ा पोट नहीं है और इसमें हैवी ब्लूमिंग हो रही है। इसके जो फ्लावर खिल जाते हैं उनको आप तुरंत रिमूव करते रहिए और इसकी ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस इसको फुल सनलाइट में रखिए आप, इंडोर कभी भी मत रखिए। इंडोर इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, इसमें बस लीव ही आती है इंडोर रखने में और फ्लावरिंग बहुत ही कम होती है, ना के बराबर। तो ये आउटडोर का प्लांट है, फुल सनलाइट में इसको रखिए। इसको 9 o'clock के नाम से भी जाना जाता है और बहुत ही खूबसूरत मेरे जो portulaca के प्लांट है, देखिए कितने सारे अच्छी ब्लूमिंग पर हैं और इन्होंने सारा पोट मेरा कवर किया हुआ है, बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है। वो इसी वजह से है कि मैंने इसमें काऊ कंपोस्ट ऐड की हुई है और काफ़ी अच्छे से इसकी ग्रोथ हुई है। इसको हम नेक्स्ट सीजन के लिए कैसे सेव करके रखें, एक गमले में जितनी भी कटिंग्स हैं मेरे पास, मतलब जितने भी इसके फ्लावर के प्लांट हैं, कलर हैं, वो सारे मैं सेव करके रख लूँगी। विंटर सीज़न में यह प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है, यह प्लांट थोड़ा डोरमेंट हो जाता है विंटर सीज़न में, लेकिन इसकी जड़ें उस पोट में रहती हैं जिस पोट में हम इसको लगा के रखते हैं। तो जैसे ही इसका सीज़न स्टार्ट होगा दोबारा से इसमें पत्तियां बनना स्टार्ट हो जाएंगी जिस पोट में हमने इसमें इसकी जड़ें लगाई हुई हैं, और उनको मल्टीपल करके मैं सारे पोट में लगा देती हूँ। मैं हर साल ऐसे ही करती हूँ, portulaca के प्लांट को ऐसे ही सेव करके रखती हूँ और नेक्स्ट सीजन वो ऐसे ही ग्रो हो जाते हैं। बहुत ही ईजिली है प्लांट कटिंग से ग्रो होता है। 3 दिनों में इसकी रूट डेवलप हो जाती है कटिंग से जब हम इसको ग्रो करते हैं। सीड से भी इसको ग्रो किया जाता है, लेकिन कटिंग से ग्रो करने का जो तरीका होता है वो सबसे बेस्ट होता है। इसमें डिफरेंट कलर के फ्लावर आते हैं जो देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। और विंटर सीज़न के फ्लावरिंग प्लांट्स भी नर्सरी पर आना स्टार्ट हो गए हैं। ये गुलदाउदी का प्लांट है, छोटा सा ही प्लांट है मेरा, और आप लोग देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे फ्लावर आए हुए हैं। 4 फ्लावर आए हुए हैं इसमें छोटे से ही प्लांट में। ये कटिंग से ग्रो किया हुआ प्लांट है। कटिंग से बहुत ही ईजिली गुलदाउदी के प्लांट ग्रो हो जाते हैं। छोटी सी कटिंग हम इसकी अगर ग्रो कर देते हैं तो ये ईजिली ग्रो हो जाती है।
बरसात के मौसम में ज़्यादा जल्दी ग्रो होती है। इसकी कटिंग छोटी छोटी इसमें कलियाँ आई हुई हैं साइड से काफ़ी सारी, तो ये भी फ्लावर बन जाएंगे कुछ दिनों में। ये देखिए यहाँ पर भी इस पर कलियाँ आई हुई हैं। तो बहुत अच्छा प्लांट है। विंटर सीजन के जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनमें से गुलदाउदी का इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर भी आप लोगों को नर्सरी पर देखने को मिल जाएंगे। और ये छोटी छोटी ब्रांच इसमें नीचे से निकली हुई है, इनको कट करके अगर मैं बनाना चाहूँ तो दूसरे प्लांट भी बना सकती हूँ। इसको डेवलप करके इस तरह से हम दूसरे प्लांट बना सकते हैं। एक पौधे से बहुत सारे पौधे हम बना सकते हैं। इसकी जड़ें ऐसे फूट के गमले में निकल जाती हैं और उससे हमें बहुत सारे प्लांट मिल जाते हैं। बहुत ही सुंदर लगते हैं इसके फ्लावर देखने में। और इस समय डेंथस और गजानिया के फ्लावर भी काफ़ी अच्छे आए हुए हैं नर्सरी पर, आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। 20 या फिर 30 रुपीज़ के आसपास इसके फ्लावर के जो प्लांट होते हैं वो हमें मिल जाते हैं नर्सरी पर बहुत ही ईजिली। तो आप लोग विज़िट करिए नर्सरी पर। आप विंटर सीजन के फ्लावरिंग प्लांट्स आना स्टार्ट हो गए हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरे फ्लावर पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।